भारतीय जनता पार्टी Bihar से 50 लाख लोगों को अयोध्या ले जाएगी और वहां पर राम मंदिर का दर्शन कराएगी। लोकसभा चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी राम के बहाने एक बड़ा एजेंडा सेट करने की कोशिश कर रही है और यह प्लान बनाया जा रहा है। इसको लेकर के पूरी तैयारी और पूरा काम किया जा रहा है जमीनी स्तर पर। और Bihar के 243 विधानसभा क्षेत्र में अलग अलग तरीके से आरएसएस और बीजेपी से जुड़े हुए लोग ऐसे लोगों की लिस्ट तैयार कर रहे हैं जिन्हें अयोध्या ले जाना है और रामलला का दर्शन कराएंगे ये लोग। और ये जो संख्या 50 लाख है कि 50 लाख लोगों को Bihar से बीजेपी अयोध्या ले जाएगी और वहां पर दर्शन कराएगी। दरअसल भारतीय जनता पार्टी और राम, इन दोनों चीजों को मिलाकर के लोग कहते हैं कि धर्म की राजनीति भारतीय जनता पार्टी लगातार कर रही है। और 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा प्रोग्राम है जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अयोध्या में भव्य राम मंदिर के उद्घाटन समारोह में शामिल होंगे। लेकिन उसके बाद की जो प्लानिंग है वो Bihar में भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस के नेताओं की ये जिम्मेदारी दी गई है उनको कि 50 लाख लोगों को Bihar से लेकर के वो अयोध्या पहुंचेंगे। अयोध्या में जनवरी में 22 तारीख को प्राण प्रतिष्ठा प्रोग्राम हो रहा है। ऐसे हालात में Bihar बीजेपी 50 लाख लोगों को दर्शन कराने का प्लान सेट कर चुकी है और इसके लिए लिस्ट बनाई जा रही है। लोकसभा चुनाव 2024 से पहले Bihar में बीजेपी बड़ा दाव खेलने की कोशिश कर रही है। बीजेपी Bihar के करीब 50 लाख लोगों को अयोध्या दर्शन के लिए ले जा रही है। Bihar के सभी 243 विधानसभा क्षेत्रों से श्रद्धालुओं को अयोध्या ले जाने की प्लानिंग है। इसकी शुरुआत अयोध्या स्थित श्री राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा प्रोग्राम के फौरन बाद होगा। रामलला की प्राण प्रतिष्ठा 22 जनवरी को होनी है, जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, योगी आदित्यनाथ समेत भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस से जुड़े बड़े लोग मौजूद होंगे। एक अखबार की रिपोर्ट के मुताबिक बीजेपी ने लोकसभा चुनाव से पहले हिंदुत्व के एजेंडे पर अपना वोट बैंक मजबूत करने का काम शुरू कर दिया है। इसके लिए श्रद्धालुओं को अयोध्या तीर्थ क्षेत्र घुमाने की योजना बनाई जा रही है। राज्य के सभी विधानसभा क्षेत्रों से लोगों को अयोध्या ले जाया जाएगा। विश्व हिंदू परिषद और आरएसएस जैसे संगठन की मदद ली जा रही है। विश्व हिंदू परिषद और संघ के कार्यकर्ताओं ने विधानसभावार लोगों को दावत देना शुरू कर दिया है। कहा जा रहा है कि 22 जनवरी को राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा का लाइव प्रसारण मंदिरों में दिखाया जाएगा। संघ के कार्यकर्ता अपने आसपास के मंदिरों में बड़ी बड़ी स्क्रीन और एलईडी की व्यवस्था करेंगे और इससे बड़ी संख्या में श्रद्धालु एक साथ बैठकर प्राण प्रतिष्ठा प्रोग्राम देखेंगे। यानी ये जो प्लानिंग है पूरी तरह से भारतीय जनता पार्टी, विश्व हिंदू परिषद और आरएसएस के लोग कर रहे हैं कि जब प्राण प्रतिष्ठा प्रोग्राम हो जाएगा उसके बाद 50 लाख हिंदुओं को Bihar से ले जाने की पूरी प्लानिंग है और इसको लेकर के 243 विधानसभा में लोगों की पूरी सूची बनाई जा रही है, पूरी लिस्ट तैयार की जा रही है और इन सब लोगों को वहां पर दर्शन के लिए ले जाया जाएगा।